ओम सिरीगने सायरमा दोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्योग चैनल में आपका हारदिक स्वागत है दोस्तू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 12 जुलाई मंगलवार के रासी फल के बारे में की हाँ दिन मिथुन रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला है किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिश और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को रिवी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सस्क्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंस सके चली दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा मेथुन राशी वालों के लिए मंगलवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पोजिटिव रहने वाला है दोस्तो आज विध्यार्तियों को इंटर्व्यू वेक केरियर सम्मंदित परिक्षाओं में सपलता मिलने की पूरी संभवना है इसलिए अपनी पढ़ाई के प्रती एकाग रिचित रहें आपकी संतुलित दिन्चरिया की वज़े से अधिक्तर काम आज समय पर पूरे होते जाएंगे साथी साथ दोस्तो किसी धार्मिक प्रवर्ति के व्यक्ति से आज आज आपकी मुलाकात आपकी विचार धारा में शकार अत्मक परिवर्तन लाएगी तथा जीवन से जुड़े प्रते कार को करने का बहतरी नजरिया आज आपको प्राप्त होगा आर्थिक इस्तिती भी आज आपकी काफी अच्छी रहेगी रिष्टेदारों के साथ मनोरंजन संबंदित प्रोग्राम बनेंगे और संबंदों में नजदी की आएंगी पिछले कुछ समय से जिन कार के प्रती आप मेहनत कर रहे थे आज उसके सुब पैणाम उमीद से जादा आपको प्राप्त होंगे धार में कार के प्रती आज आपका रुजहान बढ़ेगा पिछले कुछ समय से जिन कामों में रुकावट आ रही थी वे आज बहुती सहज और आसान तरीके से हल हो जाएंगे वस्त्र आबूशन जैसी खरीदारी में भी आज समय व्यतित होगा समय आपके पक्ष में हैं इसका सम्मान करें, किसी सुब समाचार के मिलने से घर परिवार में आज खुसी का माहल रहेगा आप की मेनत वे परिश्रम से कोई महत्पूर्ण कर रहें, आज संपन होगा आपकी योगता और छमता पर परिवार के सदस से गर्व महसूस करेंगे किसी विश्वेशनिये व्यक्ति की शला और शयोग आपकी खोई हुई पृतिष्ठा को दुबारा हासिल करवाएगा जिससे आपके आत्म विश्वास में वरद्दी होगी घर में कोई धार्मिक आयोजन भी आज संपन होगा दोस्तो आज का दिन आपके लिए बहुती अच्छा दिन सिद्ध होगा दोस्तो आज आपको नहीं नहीं सफलता हैं मिलने के अने को योग हैं दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगटिव हो सकता है दोस्तों के साथ आज फिजूल गुमने फिरने में अपना समय वेर्थ ना करें अपनी शाररिक उर्जा को बना कर रखें आलास्वे मनोरंजन में समय वेतीत करने की वज़े से बनते कामों में रुकावट आ सकती है अपने महत्वपूर्ण दस्तावेज समाल कर रखे कोई इनका गलत इस्तमाल भी कर सकता है और इसकी वज़े से आपके स्वाभिमान को भी ठेस पहुँच सकती है संतान की गत्य विदियों पर पैनी नजर रखे बच्चों की समस्याओं को सांती पूरवक सुल जाएं उन्हें डाटने वे गुस्सा करने से उनके अंदर हिंता की भावना उपज सकती है कालपनिक बातों पर अधिक ध्यान ना देकर यथार्थ पर विश्वास करें परन्तु ध्यान रहे कि किसी भी कार्रे को करने से पहले उसके अच्छे बुरे पहलों पर आप विचार अती आवश्चा करें क्योंकि कुछ गलत होने की भी संभावना लग रही है साथी साथ आज अधिक तर समय घर से बाहर व्यतीत करना पड़ सकता है परन्तु सफलता प्राप्त करने के लिए मर्यादाओं का ध्यान रखना आपके लिए आवश्चक है कोई भी अनुचित कार रहे और आपका क्रोध पूर्ण वहवार आपकी योजनाओं को डग मगा सकता है शाफदान रहें दोस्तो दूसरों के सुजावों पर गंभीरता से विचार करें तता फिजूर खर्ची से बचें अचानक ही किसी प्रकार के महत्मपूर्ण खर्चे सामने आ सकते हैं साथी साथ किसी निकट संबंदी से भी मतबेद होने की आज पूरी संभवना हैं साफदान रहें दोस्तो बात कर लेते हैं जबकि लवलाइफ के शिरेने वाली हैं दोस्तो विवाहित जीवन आज शुक में रहेगा प्रेम संबंदों में आज काफी मजबूती आएगी प्रेम संबंदों के लिए आज का दिन बहुती आपके अनुकूल हैं परिवारिक गति विदियो में आपका शयोग और समर्पन वातावरण को और भी अधिक खुसनुमा बनाएगा तथा आपसे संबंदों में और अधिक नजदी कियाएंगी पती-पतिनी के संबंदों में मधूरता रहेगी किसी भी महत्वपूर्ण कार्रे में अपने जीवन साती की आपसला हवस्च चले आज का दिन आपके प्रेम संबंदों को मजबूत बनाने के लिए एक बहुती अच्छा दिन शाबित होने वाला है दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वैवशाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो आज ग्रह इस्तितियां आपके पक्ष में हैं कुछ अच्छे कार्रे आपके सफल होंगे तथा तरक्की के उचित अवसर आपको प्राप्त होंगे नोकरी पेशा व्यक्ति अपने कार्रे को बहुत अधिक ध्यान पूर्वक करें कोई गल्ती होने की भी आज संभाव ना है दोस्तो देनिक आए में वरत्ती होगी आयात न्यात सम्मंदित कार्रों में अधिक ध्यान केंदरित करें कोई बड़ा अनुबंद मिलने की आज संभावना है नोकरी पेशा व्यक्तियों को अपना टारगेट पूरा करने से तरक्की मिल सकती है आज कुछ नए अनुबंद मिलने की संभावना है कोई भी डील फाइनल करते समय समझदारी और सूजबूज से काम ले लाब के मार्ग प्रस्तत होने के आज योग बन रहे हैं अथे समय का आप भरपूर सदियुप्योग करें दोस्तों वैवसाई गतिविदियां आज सुचारू रूप से चलती रहेंगी परंतु नोकरी पेशा वाले व्यक्तियों को अपने कारों के पिरती थोड़ा साबधान रहने की वियाव सकता है अन्यता अधिकारी वर्ग की नाराजगी का भी आपको शिकार होना पड़ सकता है वैवसाई के विचार संबंदित रूप रेका पर किसी भी कारे को आज इस्तगित करें आर्थिक सादनों में आज व्रद्धी होगी परंतु किसी भी प्रकार के अनुचित कारे को करने से आपको बचना होगा दोस्तो प्रॉपर्टी से सम्मधित कारों में पेपर वर्क पर आप अधिक ध्यान दें जरासी सावधानी आपको किसी बहुत बड़ी मुसीवत से बचा सकती है नोकरी पेशा व्यक्तियों से बौस्वे अधिकारी वर्ग आज प्रसन रहेंगे प्रमोशन मिलने के भी आज योग बन रहे हैं दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तो आज गिरने से या वाहन आदी से चोट लगने की संभावना बन सकती है इसलिए आज आप अत्यादिक सावधानी बरते हैं वैसे आज आपका स्वास्त बहुत यच्छा रहेगा साथ-साथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजना योग करें वैयाम करें स्वास्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशे शुपाई क्या हैं दोस्तों आज आप इस नान आधी से निरवत रहोने केपाद भगवान बजरंग बली जी के मंदर जाएं और भगवान बजरंग बली जी को आप केवड़े का इत्र, वे गुलाब की माला अवश्य चड़ाएं और साथ साथ अपनी मनों काम नए माँगें जो भी आपके जीवन में परीशाने चल रही हैं समस्त परेशानियों कांट करेंगे और आपको ऐसा करने से जल्द ही सुब फ़लों प्राप्ति होंगी और आपके समस्त कर रहे भगवान बजरंगबली के असिर्वाद से बहुत यासानी से बनते चले जाएंगे दोस्तो भगवान बजरंगबली का सिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट स्बोक्स में जै बजरंगबली अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद